नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel joint take one में। एक नई जानकारी लेके मैं इस वीडियो में आया हुआ हूँ। निश्चित है आपको कि यह निश्चित ही पसंद आएगा, क्योंकि अब इस समय जो पीएम किसान योजना का रजिस्ट्रेशन चालू हुआ हुआ, हुआ है, जो नया अपडेट आया उसके बाद की बात बता रहा हूँ। इसमें क्या है कि एक ऑप्शन जोड़ दिया गया है, उसी में जब आप ऑनलाइन के लिए आप आवेदन खोलते हैं तो उसमें एक योजना भी डाल दी गई है जिसका नाम है पीएम किसान mandhan yojna. ठीक है, बहुत से लोगों को ये पता नहीं है कि ये योजना क्या है। उस पर जो ऑप्शन दिया गया है कि यस या No, ठीक है, आप यस कर सकते हैं या No, उसके लिए आपको ऑप्शन वहाँ पे मिल जाता है। तो बहुत से लोग, बहुत से लोगों का कमेंट आया कि सर ये, ये बताइए कि ये क्या है, इस पर टिक लगाएँ, यस यस कर दें या No कर दें। तो यही जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा, आप देख सकते हैं कि PM kisan mandhanyojna क्या चीज़ है। देखिए, <clears throat> PM kisan mandhanyojna जो है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बताया गया है साफ-साफ कि पीएम किसान योजना में किसान को मिलने वाले सालाना जो छः हज़ार रुपये मिलते हैं उनमें से कुछ राशि पीएम mandhan yojana के किस्त के रूप में जमा की जाती है। ये जो है साठ सालों तक आपकी जमा की जाती है। ठीक है, उसके पश्चात आपको साठ साल के बाद इसका फ़ायदा क्या मिलता है वो आपको मैं यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। देखिए, सबसे पहले मैं आपको यहाँ बता, बता देना चाहता हूँ कि यदि आप 18 साल के हैं या 18 साल से 40 साल के बीच में हैं, तब आपने रजिस्ट्रेशन किया इसका, तब आपको पचपन रुपये मंथली कटेगा आपके बैंक से। ठीक है, वो एक साल में कितना आएगा, एक साल में छः सौ साठ रुपये आपके खाते से कट जाएगा। ठीक है, हम सब जानते हैं कि छः हज़ार रुपये आपके खाते में एक साल का अभी आता है। ठीक है, तीन किस्तों में, तो छः हज़ार में से आपको छः सौ साठ रुपये कट जाएगा यदि आप अट्ठारह साल से चालीस साल के बीच में हैं अभी तब। ठीक है, यहीं जब आप अट्ठारह साल से मतलब चालीस साल से ज़्यादा हो जाएंगे तब क्या होगा, तब आप देखिए जब आप चालीस साल से ज़्यादा हो जाएंगे तब आपके खाते से दो सौ रुपये कटना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, ये आपका सालाना कितना पड़ेगा, चौबीस सौ रुपये पड़ेगा। आप जानते हैं कि आपको साल में छः हज़ार रुपये मिल जाते हैं किसान सम्मान निधि से, जिसमें से कि आपको महीने के महीना का आपको 200 देना पड़ेगा, मतलब आपके खाते से कट जाएगा, जो कि एक साल का चौबीस सौ बन जाता है। ठीक है, अब देखिए ये तो हो गई बात 18 से 40 साल के बीच में, और 40 साल से जब ज़्यादा आपकी एज हो जाएगी तब की बात हो गई। लेकिन आपको मिलेगा कितना, इसको हम यहाँ पे देखने वाले हैं। ठीक है, जब आप 60 साल के हो जाएंगे तो उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे, जब आप 60 साल के हो जाएंगे उसके बाद आप देखेंगे तो आपको तीन सौ रुपये एक महीने की पेंशन के रूप में मिलना स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, अब देखा जाए तो मैंने यहाँ से चूँकि हमको छः हज़ार रुपये किस्त तो ऐसे भी मिल जाता है एक साल का, उसमें से हमको जब तक हम चालीस साल के होते हैं तब तक हमको केवल छः सौ साठ रुपये एक साल का देना पड़ेगा। ठीक है, लेकिन जब हम चालीस साल से ज़्यादा हो जाएंगे तो उसके बाद आपको चौबीस सौ रुपये आपके खाते से कटना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, जब आप साठ साल के हो जाएंगे तब आपको तीन हज़ार रुपये प्रति महीने के हिसाब से पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, अब यहाँ पे हम देख लेते हैं कि आप उसके बाद आपको जब तीन हज़ार रुपये पेंशन मिलना स्टार्ट हो जाएगी तो आप जानते हैं कि तीन हज़ार को हम एक साल से मल्टीप्लाई यहाँ पे करते हैं तो आता कितना है, छत्तीस हज़ार आता है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि एक साल का आपको छत्तीस हज़ार रुपये पेंशन मिल जाता है। इसका मतलब ये है कि ये जो स्कीम है वो आपके लिए लाभदायक है। ठीक है, तो मैं आप सभी को यही सलाह दूंगा कि जब आप ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के लिए फॉर्म भरते हैं तो किसान से आप पूछ लीजिए, ठीक है, कि उसका mandhan yojana में रजिस्ट्रेशन डाल दें या नहीं। ठीक है, कोशिश जहाँ तक की हो सके आप उसमें यस कर दीजिए। ठीक है, क्योंकि वो आपको जितना आप यहाँ पे कटाए हुए हैं, आशा कीजिए कि वो पैसा आपका डूबेगा नहीं। आपको साठ साल के बाद वो बहुत ज़्यादा बेनिफिट बताने वाला है। क्योंकि हम सब जानते हैं कि भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में क्या है कि जब आदमी साठ साल का हो जाता है तो उसके पश्चात उसको एक एक पैसे की बहुत दिक्कत हो जाती है, क्योंकि उस अवस्था में वो कमाने के लायक नहीं होता है। इसलिए जब तीन हज़ार उसको पेंशन के रूप में मिलने लगेगा तब उसको बहुत ज़्यादा वो उपयोगी बताएगा। ठीक है, तो दोस्तों यही जानकारी आपको देनी थी। यदि जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा दी दबा दीजिए, क्योंकि ऐसे ही नई नई वीडियो और जानकारी युक्त वीडियो मैं आपके लिए लाता रहता।